Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम करने वाले नेक्स्ट यूनिट थर्टीन्थ यूनिट रहेगी और ये यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आपको कई बार डाउट रहता है कि आकलन क्या है, मापन क्या है, मूल्यांकन क्या है। इस यूनिट के माध्यम से ये सारे आपको क्लियर हो जाएंगे। इसके साथ साथ सम्मेटिव असेसमेंट, फॉर्मेटिव असेसमेंट में भी कुछ भी डाउट हो, बहुत सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। यूनिट थोड़ी सी लंबी है, वीडियो की लेंथ भी थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, लेकिन बहुत सारे डाउट ऐसे रहेंगे जो क्लियर आपके होने वाले हैं। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे हमारे unit 13। तो शुरू करते हैं। हम्म, चलो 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 चलो, ठीक ठीक। तो unit 13 स्टार्ट करेंगे, आकलन एवं मूल्यांकन के आधार। ठीक है भाई, चलो पढ़ते हैं इसको। पेन का साइज करेंगे थोड़ा सा स्मॉल, करेंगे थोड़ा सा जूम। विद्यार्थी की प्रकृति का प्रगति का आकलन। भाई आप विद्यार्थी प्रगति का आकलन करते क्यों? पहले तो यह बात बताओ कि ये केवल शिक्षक की नहीं, अभिभावक तथा शैक्षिक प्रबंधक जिनकी रुचि यह जानने में है कि बच्चों की विभिन्न विषयों एवं सह पाठ्यचर्या क्षेत्रों में क्या उपलब्धि है, यह जानकारी चाहते हैं। तो कोई टीचर ही नहीं जानना चाहता कि बच्चे ने कितना अचीव करा, उनके पेरेंट्स भी जानना चाहते हैं, जो शैक्षिक प्रबंधक है वह भी जानना चाहते हैं कि बच्चों ने पाठ्यचर्या या सह पाठ्यचर्या में कितनी कितनी जानकारी हासिल करी है। इसलिए हम यू हम क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं या आकलन जो भी है वो करते हैं। अब ये है क्या क्या, मापन, आकलन एवं मूल्यांकन, तीनों में क्या अंतर है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि मापन क्या है। देखो कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं। यहाँ लिखा हुआ है कि शोभित की आयु क्या है, तो आप इसका आंसर क्या दोगे, हो सकता है वह 8 साल का हो, हो सकता है 12 साल का हो। सीमा कितनी लंबी है, सीमा कितनी लंबी हो सकती है, 4 फुट की और हो सकती है 5 फुट की हो, 5 फुट की भी हो सकती है, 4 फुट की भी हो सकती है। रहीम का वजन कितना है, 60 किलो हो सकता है, 70 किलो हो सकते हैं। कक्षा का क्षेत्रफल कितना है, कक्षा का क्षेत्रफल आपका 100 मीटर स्क्वायर, ज़्यादा हो गया ना, चलो ठीक है, 100 मीटर स्क्वायर हो सकता है, बहुत ज़्यादा हो गया वैसे। आपके पेन का मूल्य कितना है, आपका पेन का मूल्य 10 रुपये हो सकता है, 15 रुपये हो सकता है। आपके क्षेत्र का आज तापमान कितना है, 26 डिग्री सेल्सियस हो सकता है। अब ऊपर ये जो वाले प्रश्न थे, इन सभी प्रश्नों का आंसर हमने कैसे दिया, हमने इनका आंसर संख्यात्मक रूप से दिया है। ठीक है, इससे हमें क्या पता चल रहा है, इससे हमें किसी भी चीज़ की मात्रा का पता चल रहा है। तो जब हम किसी चीज़ की मात्रा का पता करते हैं तो उसे हम बोलते हैं कि मापन कर रहे हैं हम, जिससे हमें क्या चले, किसी भी चीज़ की सिर्फ मात्रा का पता चले। जैसे मापन किसी वस्तु या प्रक्रिया के विशेष पक्ष, किसी एक पक्ष या गुण की खास मात्रा या गुणवत्ता का वर्णन है। किसी प-, आ, किसी वस्तु या प्रक्रिया के किसी पक्ष का मापन उसका मात्रात्मक वर्णन होता है। हमें पता चलती है कि वो चीज़ कितनी है, लंबाई, लंबाई कितनी है।
लेंथ, लेंथ कितनी है, वेट कितना है, एरिया कितना है, तो हमें क्या पता चल रहा है, क्वांटिटी पता चल रही है कि इस चीज़ की क्वांटिटी कितनी है, तो उसे हम बोलते हैं मापन, यानी कि मा-, मापन ही बोलते हैं, यानी कि कुछ नहीं, मेजरमेंट, हिंदी मेजर, इंग्लिश में मेजरमेंट बोल सकते हैं। सामान्य तौर पर कोई भी मापन यंत्र मापने का प्रयोग किसी वस्तु के किसी पक्ष की मात्रा जानने के लिए किया जाता है, ठीक है। मापन तंत्र का यूज़ किसी की मात्रा जानने के लिए आप करोगे। विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों की अधिगम उपलब्धि को मापने के लिए हम शिक्षक अ-, अक्सर उनसे प्रश्नों के उत्तर मौखिक या लिखित रूप में देने को कहते हैं, ठीक है। अब बच्चों की उपलब्धि को माप रहे हो आप, तो उपलब्धि को मापने के लिए आप क्या करते हो, उनसे बोलते हो कि आप, आप क्वेश्चंस देते हो, उनको 10 क्वेश्चन दे देते हो, 10 में से कोई 8 के आंसर देगा, कोई 5 के आंसर देगा, कोई सिर्फ 3 के आंसर देगा। तो इसके हिसाब से आप उनकी उपलब्धि को माप लेते हो कि उनकी उपलब्धि क्या है। उपलब्धि की मात्रा को मापने के लिए जो टेस्ट विकसित किया जाता है उसे उपलब्धि परीक्षण कहा जाता है। एक विद्यार्थी के द्वारा दिए गए उत्तरों को जांच कर या हर दिए गए प्रश्न के उत्तर को अंक देकर उन अंकों को जोड़कर जो कि विद्यार्थी ने प्राप्त किए हैं, विद्यार्थी की उपलब्धि का मापन मिलता है। मापन कैसे मिलेगा? या तो आप हर प्रश्न का उत्तर दोगे, फिर हर प्रश्न के लिए नंबर दोगे और उन सभी नंबर्स को जोड़ दोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसकी उपलब्धि का मापन कितना हुआ। लेकिन इसमें एक छोटी सी कमी होती है, देखो क्या होता है कि एक आपने मान लो 10 क्वेश्चन दिए, हर एक क्वेश्चन कितने का था, 2 मार्क का, तो 20 मार्क का आपका टेस्ट था, ठीक है। किसी बच्चे ने 10 में से 10 ही क्वेश्चन सही कर दिए और उसके 20 आउट ऑफ 20 मार्क्स आ गए। किसी बच्चे ने एक भी क्वेश्चन सही नहीं करा और उसके आ गए 0 नंबर, उसके कितने नंबर आ गए, उसके नंबर आ गए 0 आउट ऑफ 20। अब आप इससे यह नहीं कह सकते कि जिसके 20 आउट ऑफ 20 आए हैं वो इस सब्जेक्ट के बारे में सब कुछ जानता है, और ना ही आप ये कह सकते कि जिसके 0 आउट ऑफ 20 आए हैं वो इस सब्जेक्ट के बारे में कुछ भी नहीं जानता। आ रही है बात समझ में? अगर किसी के मान लो 5 क्वेश्चन सही हुए और उसके 10 मार्क्स आ गए, यानी कि 10 आउट ऑफ 20 आ गए, तो हम ये नहीं कह सकते ये सब्जेक्ट के बारे में आधा जानता है। हो सकता है थोड़ा जानता जानता हो, थोड़ा कम जानता हो। ये बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर जब हम एजुकेशन में इस तरह के मापन का यूज़ करते हैं तो उससे हम एक्यूरेट आंसर्स नहीं निकाल पाते। क्या 20 आउट ऑफ 20 आया, इसका मतलब ये नहीं है कि यार ये इस, इस सब्जेक्ट के बारे में से सब कुछ पता है। किसी के किसी एग्जाम में मान लो मैथ्स में 100 आउट ऑफ 100 आ गया, तो हम ये नहीं कह सकते कि उस क्लास की मैथ का इसे हर एक क्वेश्चन क्लियर है, हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर है। वो तो भाई उस टेस्ट के अकॉर्डिंग उसका पूरा क्लियर हो गया। तो यहाँ पर ये चीज़ थोड़ी सी, अ, रह जाती है ना। शिक्षा में मापन भौतिक वस्तुओं के मापन की भांति वांछित पक्ष को मात्रात्मक रूप में प्रकट करने की प्रक्रिया है, लेकिन भौतिक मापनों की तुलना की तरह अंकों की तुलना अनुपातों में नहीं की जा सकती। अंकों की तुलना अनुपातों में नहीं की जा सकती, इसका मतलब यही है कि अगर मान लो, हम्म, जब एक विद्यार्थी किसी विषय में कम से कम 0 या अधिक से अधिक 100 अंक लेता है तो हम ये नहीं कह सकते कि 0 अंक पाए तो उसे कुछ नहीं आता और 100 अंक पाए तो उसे सब कुछ आता है, तो ये हम कह नहीं सकते हैं।
अब आते देखो ये थोड़ा सा यहाँ पर ना जब आप Hindi Medium की मान लो कोई व्यक्ति ऐसा होगा जो ओनली PDF से पढ़ रहा होगा या फिर डायरेक्ट बुक से पढ़ रहा होगा, Hindi Medium वाले ने सीधे हिंदी के PDF खोले और पूरे पढ़ डाले, तब भी उसकी चीज़ें मिस हो जाएंगी। यहाँ पर इन्होंने असेसमेंट, इसका मतलब होता है असेसमेंट, यहाँ पर इसका ट्रांसलेशन करा इन्होंने निर्धारण, जबकि ऊपर जब हमने हेडिंग देखी थी तो वहाँ पर इन्होंने ट्रांसलेशन करा था आकलन। तो ये निर्धारण नहीं है, ये आकलन है, ठीक है। एक ही वर्ड का कहीं ट्रांसलेशन आकलन रहेगा, कहीं निर्धारण रहेगा, और इंग्लिश में एक ही वर्ड है असेसमेंट अकेला। ओके, चलो तो हम इसकी बात कर लेते हैं असेसमेंट यानी आकलन के बारे में। असेसमेंट क्या है? निर्धारण मापन से परे जाता है, मापन से ये थोड़ा अलग है क्योंकि सांख्यिक आंकड़े एकत्रित करने तक सीमित है। सांख्यिक सांख्यिक आंकड़े एकत्रित करने तक सीमित कौन था? मापन था हमारा। मापन हम सिर्फ संख्याओं में व्यक्त कर रहे थे चीज़ें, ठीक है। सांख्यिक के आंकड़ों को सम्मिलित करने के अलावा इसमें अधिगम के गुणात्मक पक्ष भी संबंध, गुणात्मक पक्ष से संबंधित आंकड़े भी होते हैं। गुणात्मक पक्ष से संबंधित आंकड़े मतलब कि अच्छा, बुरा, बहुत बुरा या बहुत अच्छा, ये सारी चीज़ें ये संख्याओं में व्यक्त तो कर नहीं सकते। आप कितने खुश हो? मैं बहुत खुश हूँ। आप कितने दुखी हो? मैं थोड़ा सा दुखी हूँ या मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ। अब इन्हें आप नंबर्स में व्यक्त नहीं कर सकते, इन्हें आप असेसमेंट में लेकर आते हो। तो अधिगम के निर्धारण, निर्धारण मतलब कि क्या है? आकलन है, ये ध्यान रखिएगा। जहाँ भी निर्धारण लिखा हुआ है वो आकलन है। अधिगम के आकलन से संबंधित सूचना या आंकड़े विभिन्न स्तरों से अलग अलग प्रकार के क्षेत्रों एवं क्रियाओं पर एकत्रित किए जाते हैं, जैसे उपलब्धि परीक्षा, कक्षा, अन्य कक्षाओं का विद्यार्थी की भागीदारी, उसका परियोजना में निष्पादन तथा कार्य, ऐसी विभिन्न परिस्थिति जहां विद्यार्थी अपना अधिगम निष्पादन दिखा सकते हैं। इन सभी जगह निर्धारण यानी आकलन का यूज़ किया जाता है। आकलन का मतलब वही है अच्छा, बुरा, बहुत बुरा। ये एक एग्जाम्पल दिया हुआ, इससे आपको अच्छे समझ में आएगा कि जब आप ड्रेस खरीदने जाते हो तो आप क्या क्या देखते हो कि इसका रंग क्या है, इसका आकार क्या है, ब्रांड क्या है, मूल्य क्या है, अवधि क्या है, अपनी आवश्यकताओं के साथ इसकी तुलना करते हो। इसके बाद फिर आप चीज़ें आप निकाल कर देखते हो कि यार मुझे ये ख़रीदना है या फिर मुझे ये नहीं ख़रीदना है, ठीक है। तो ये ही हम आकलन करना, असेसमेंट करना बोलते हैं। निर्धारण विशिष्ट समस्याओं पर मात्रात्मक एवं गुणात्मक सूचना एकत्र करने की प्रक्रिया है जिस पर आधारित अधिगम की बढ़ोतरी के लिए अगले कदम उठाए जा सकते हैं। देखो एक बात और समझना, जो आपका असेसमेंट होता है, असेसमेंट में आप क्या करते हो, जो भी आपने कुछ एक बच्चों को प्रॉब्लम दी या हाँ एक प्रॉब्लम दी, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकला। अब सॉल्यूशन निकालते टाइम बच्चे ने किस तरह के सॉल्यूशन निकाले, यानी कि उस सॉल्यूशन की क्वालिटी क्या थी और कितने सॉल्यूशन निकाले, मतलब क्वांटिटी क्या थी।
तो क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों को ही देखकर आप बताते हो कि यार इसका निष्पादन किस तरह का रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा असेसमेंट। अब आते हैं इवेल्युएशन यानी कि मूल्यांकन पर। इसका ट्रांसलेशन ठीक ठाक करा है इन्होंने। अब इवेल्युएशन में क्या करते हैं, ये एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया हुआ है यहाँ सावन वाला, आप पढ़ सकते हैं। जब आप बच्चों को अधिगम की प्रगति की जांच करने जा रहे हैं तो बच्चे के अधिगम से संबंधित सभी पक्षों का ध्यान रखने की आवश्यकता है। बच्चे के अधिगम से संबंधित हर प्रकार की संभव सूचना मात्रात्मक गुणात्मक दोनों भली भांति एकत्रित करते हैं। सावधानी से उसका विश्लेषण करना इससे पहले कि बच्चे के अधिगम स्तर प्रगति के बारे में कोई निर्णय लिया जाए। बच्चे को आपको कुछ निर्णय लेकर बता रहे हो कि इसका ए ग्रेड बना, बी ग्रेड बना, सी ग्रेड बना, इससे पहले उस उससे संबंधित जितनी भी इंफॉर्मेशन थी सारी आपने इकट्ठी करी, चाहे वो क्वांटिटेटिव हो क्वालिटेटिव हो, उनको आपने एनालिसिस करा। एनालिसिस करने के बाद उसका प्रगति पत्र, पत्र जो होता है ना, एक सीट दी जाती है आपको, आपने उस सीट को फिल करा, उसके बाद आप डिसीजन लेते हो, तो वो होता है हमारा मूल्यांकन, ठीक है। मूल्यांकन की अवधारणा, निर्धारण एवं मूल्यांकन किस प्रकार समान तथा भिन्न है। निर्धारण मतलब कि आकलन, आकलन और मूल्यांकन दोनों सेम भी हैं और अलग भी हैं। तो हमें बत-, हम यहाँ पर बात करेंगे कि ये सेम किस तरह से हो और अलग किस तरह से। यहाँ से चीज़ें और एकदम क्लियर हो जाएंगी। आकलन का अर्थ है विभिन्न यंत्रों का प्रयोग कर विभिन्न स्रोत से आंकड़े एवं प्रमाण एकत्रित करना। आंकड़े में क्या, आकलन में आपने क्या करा कि आपने डाटा को इकट्ठा कर लिया कि उस चीज़ से रिलेटेड कि क्या सही है क्या गलत है। मूल्यांकन में क्या करोगे, अब आपने जो डाटा इकट्ठा करा उसको आप एनालिसिस करोगे, एनालिसिस के द्वारा कोई उसका मीनिंग निकालोगे, ठीक है। निर्धारण में बच्चे के निष्पादन पर पुनर्निवेशन, पुनर्निवेशन मतलब होता है फीडबैक देता है, जिससे उसके मजबूत पक्षों में सुधार के क्षेत्र, मजबूत पक्षों तथा सुधार के क्षेत्रों के बारे में बताया जाता है यार इसकी कैपेबिलिटी क्या है और इसे किस एरिया में मेहनत करने की ज़रूरत है, ये पता चलेगा हमें आकलन से। तथा अधिगम को बेहतर करने के लिए उठाए जाने वाले कदमों के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान की जाती है कि अब आपको किस तरह के कदम आगे उठाना है। मूल्यांकन क्या करता है, एकत्रित प्रमाणों पर आधारित यह बताता है कि गुणवत्ता का मानक क्या हो पाया है, किस क्वालिटी की एजुकेशन उसे मिल पाई या किस क्वालिटी का काम उसने करा है, तथा इस मानक तक पहुंचने के लिए सफलता या असफलता के स्तर क्या रहे, वह कितना सफल हुआ कितना असफल हुआ। मीन्स अगर ए बी सी ग्रेड बना मीन्स वो पास हो गया है, डी ई ग्रेड बना है मीन्स वो फेल हो गया है। इस तरह से दोनों ही क्रियाओं में निर्देशन निर्णय सावधानी से लिए जाते हैं। बच्चों के निष्पादन अधिगम के प्रति व्यवहारों तथा एक समय अवधि में समझ के परिणामों के परीक्षण पर आधारित इस कारण से दोनों शब्दों को कई बार एक ही तरह का प्रयोग कर लिया जाता है। आ, दोनों के परीक्षणों पर ही आधारित होते हैं और दोनों में सावधानी से निर्णय लिए जाते हैं, इसलिए हम दोनों को एक ही समय लेते हैं। इस पाठ में भी हमने दोनों शब्दों का प्रयोग एक दूसरे के स्थान पर किया है। बच्चों के अधिगम को प्रबोधन, सरलीकरण तथा हाँ हाँ ये ठीक है, ये ये जरूरी नहीं है।
यहाँ पर इन तीनों की अलग से डेफिनेशन और दी हुई है, मापन, आकलन और मूल्यांकन की। मापन क्या है? वह प्रक्रिया जिसके द्वारा किसी वस्तु, प्रतिभा या घटना की विशेषताओं के आयाम को मात्रा प्रदान की जाती है। ओनली आप क्वांटिटी देते हो, सिर्फ कितना है वो ये पता चलता है। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा किसी पदार्थ या लक्ष्य से संबंधित कोई सूचना प्राप्त की जाती है, उस ऑब्जेक्ट या उस वस्तु, उस समस्या से संबंधित क्या क्या इन्फॉर्मेशन है वो सारी प्राप्त कर लेते हो। मूल्यांकन में एकत्रित मात्रा एवं गुणात्मक सूचनाओं के आधार पर मूल्य निर्धारित करते हैं कि आपने जितनी भी उसकी सूचना इन्फॉर्मेशन एकत्रित करी उनको एनालिसिस करके आप फिर निक, निकाल रहे हो कि कितना कितना क्या हुआ, कितना प्रोडक्ट बना, कितना निष्पादन हुआ, क्या निकल कर आया। ठीक है, अब आते हैं आकलन की प्रक्रिया की तरफ। यहाँ पर आकलन ही लिखा है इन्होंने, the process of assessment, expected learning outcomes, classroom process and assessment की क्या क्या एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स होते हैं जब आप असेसमेंट लेते हो। विषय में सम्मिलित अवधारणाओं को पढ़ने के बाद विद्यार्थी जैसे उद्देश्य में कथित होता है वैसा निष्पादन या प्रदर्शन करके अपेक्षित तरीके से कर पाएंगे, इसलिए अधिगम उद्देश्यों को अपेक्षित अधिगम परिणाम भी कहा जाता है। कहने का मतलब यह है कि आप बच्चों से एक्सपेक्टेशंस रखते हो कि इस सब्जेक्ट से रिलेटेड बच्चा जब ये सब कुछ पढ़ लेगा तो इन सबको पढ़ने के बाद बच्चा इस तरह का परफॉर्मेंस करेगा। ठीक है, ये आपने क्या करना है, ये आपकी एक्सपेक्टेशंस है, इसलिए इसे एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स ही बोल देते हैं। इसे मैंने इंग्लिश में लिखा हुआ है, मतलब ये कुछ यहाँ पर देखते हैं इंग्लिश वाला पढ़कर। That means after studying the concept include the topic subject the student shall perform or demonstrate in the expected manner as state in the objects. जिस तरह से ऑब्जेक्टिव्स दिए हुए थे बच्चा उसी तरीके से उनको एक्सप्लेन कर पाएगा, इसलिए इसे एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम्स भी बोल दिया जाता है। ठीक है, ये लिखा था। चलो, निर्धारण का कार्य आसान तथा अधिक ठीक बनाने के लिए अपेक्षित अधिगम परिणामों को विशिष्ट, मापनीय, उपलब्धियों, वास्तविक एंड समयबद्ध होना चाहिए। ये कुछ इसकी विशेषताएं हो गई आकलन की। स्पेसिफिक हो, मेजरेबल हो, अचीवेबल हो, रियलिस्टिक हो, टाइमेबल, टाइम टाइम बाउंडेड हो। इसी को क्या बोला जाता है? इसी को स्मार्ट बोला जाता है। ये जो स्मार्ट की और स्मार्ट को यहाँ पर इन्होंने क्या करा, एक्सपेंड कर दिया। S for specific, M for measurable, A for achievable and R से रियलिस्टिक्स हो जाएगा और टी से टाइम बाउंड हो जाएगा। कि ए, एक टाइम दिया था ना आपको, एक इस टाइम के अंदर आपको करना है, तो ये स्मार्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं हमारे। चलो ये कुछ ठीक नहीं था, हाँ यहाँ देख लेते हैं कि अधिगम उद्देश्यों के आधार पर शिक्षण अधिगम सामग्री क्रिया रूपांतरित की जाती है, उसी के अनुसार संशोधन की जाती है। हम्म, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से पूरी कक्षा प्रक्रिया के तीन घटक होते हैं। जो टोटल आपकी क्लास की प्रोसेस होती है उसके तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं या फिर हम कंपोनेंट्स बोल सकते हैं। अपेक्षित अधिगम परिणाम, कक्षा संपादन, विद्यार्थियों के अधिगम का निष्पादन, बच्चों ने कितना निष्पादन करा वो, कक्षा में उसको किस तरह से एग्जीक्यूट किया गया था वो, और फिर उसका रिजल्ट क्या निकल कर आया। ये ये तीनों मेन कंपोनेंट हो जाएंगे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के। कक्षा प्रक्रिया, कक्षा संपादन के तीनों घटक एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, परिणाम स्वरूप बाकी दो से प्रभावित होते हैं। तीनों एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है, ये हमें याद रखना है। अधिगम परिणामों के निर्धारण का परिणाम निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देता है। निर्धारण मतलब कि आकलन, कि बच्चों के अधिगम की मात्रा या गति क्या है, बच्चों ने कितना सीखा और किस स्पीड से सीखा, क्या सभी कथित अधिगम परिणाम बच्चों के लिए उपयुक्त हैं, क्या संपादन के किन पक्षों में सुधार की आवश्यकता है, क्या आपने कक्षा संपादन करा होगा तो कुछ आपने पढ़ाया होगा, आपको कुछ उसमें सुधार करने की आवश्यकता है, कुछ अपनी टीचिंग मेथड्स को बदलने की आवश्यकता है। बच्चों के मजबूत एवं कमजोर क्षेत्र क्या हैं, उन्हें देखभाल की आवश्यकता है। आप अपने प्रयासों के प्रभाव का मूल्यांकन एवं सुधार बच्चों के अधिगम के तरीके हेतु कैसे करोगे। अब आप भाई उनका सुधार करोगे ना, आपने जो भी ट्राई करा था पहले लेकिन कोई कमी रह गई, आप उसका सुधार कैसे करोगे, ये चीज़ें बताना है। अब आगे हमारा formative and summative assessment, formative assessment and summative assessment. अब ये क्या चीज़ है, इसे पढ़ेंगे। औपचारिक परीक्षा जैसे वार्षिक या इकाई या अनौपचारिक जैसे शिक्षकों के साथ अंतःक्रिया, अनौपचारिक वार्तालाप गति, ये तो औपचारिक अनौपचारिक को बता दिया। यहाँ पर अनौपचारिक औपचारिक आप जानते ही, औपचारिक मतलब कि जिसमें टाइम वाइम दिया होता है, एक बिल्कुल प्लानिंग के साथ होती है, नियम कानून होते हैं। अनौपचारिक जिसमें कोई नियम कानून नहीं है, बच्चे खेल रहे हैं, बतिया रहे हैं, ये सब। वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ में पहले से चार ऑप्शन दे दिए, एक ना एक सही आंसर इसका होगा ही, वो वस्तुनिष्ठ हो जाता है। पहले निश्चित पहले से तय किए गए परिणामों पर केंद्रित, परिणाम पहले से तय केंद्रित केंद्रित होते हैं। व्यक्तिनिष्ठ क्या होता है कि व्यक्ति के बदलाव आवश्यकता या उपलब्धियों पर केंद्रित है। व्यक्तिनिष्ठ मतलब व्यक्ति पर केंद्रित होता है वो, उसमें क्या बदलाव करना है या फिर किस तरह से वो उसका आंसर करेगा। जैसे हम ये बोल सकते हैं कि यार जब आप एक ऐसे लिख रहे हो, ऐसे लिखना एक व्यक्तिनिष्ठ है क्योंकि उसमें आप अपने हिसाब से चीज़ें बदल दोगे। लेकिन जब आप एक एमसीक्यू सोल्व कर रहे हो तो ये वस्तुनिष्ठ है, ठीक है, ऑब्जेक्ट पर आधारित है। उन चारों में से ही एक आपको आंसर करना पड़ेगा, आप आंसर बदल नहीं सकते हो। फिर एक हमारा आता है एन आर टी और एक होता है हमारा C R T. N R T होता है नॉर्म रेफरेंस टेस्ट और सी आर टी होता है क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट। तो प्रतिमान मानक संदर्भ जैसे नॉन रेफरेंस बोलते हैं, बच्चों के निष्पादन को किसी समूह के मानक या मापदंड के साथ तुलना करना। वर्ग संदर्भित क्राइटेरियन रेफरेंस होता है बच्चों द्वारा निष्पादन किसी वांछित निष्पादन के साथ तुलना करना। सी आर टी मतलब कि सी आर टी का मतलब जैसे कि आप स्कूल में एग्जाम्स देते थे तो वहाँ पर क्या होता था कि यार एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट ज़्यादा लिख दिया मैंने, कि थर्टी थ्री परसेंट प्लस जिसके है वो सारे पास, तो ये आपका सी आर टी हो गया। तैंतीस परसेंट लेकर आओ सब पास। हमारा जो सी टेट होता है वो भी सी आर टी है, आपको सी टेट में कितना शायद ओनली सिक्सटी परसेंट मार्क्स लेकर आना पड़ता है, सिक्सटी परसेंट यानी कि नब्बे नंबर लेकर आओ, सबका सी टेट क्वालिफाई। लेकिन एन आर टी होता है जिसमें हमारी लिस्ट निकलती है, जिसे हम बोलते हैं कट ऑफ बोलते हैं। कट ऑफ पे डिपेंड करेगा ये कि यार हमारा सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा। तो ये होता है आपका एन आर टी, बस इतना याद रखो। सी आर टी जो हम स्कूल में पढ़ते थे तैंतीस परसेंट ले आओ पास हो जाओगे, सी टेट में साठ परसेंट ले आओ पास होगा। N R T cut off based होता है, ये एक समूह है, उस समूह में आपका नाम आ गया, एक ग्रुप में आपका नाम आ गया, एक लिस्ट आ रही है, लिस्ट में आपका नेम है, मतलब आप पास हो, नहीं है तो नहीं है। जैसे अगर आप DSSSB का दे रहे हो एग्जाम, तो DSSSB आपका किसके अंदर आएगा, आपका एन आर टी के अंदर आएगा। और जो आपने सी टेट दिया था, सी टेट, सी टेट आपका किसके अंदर था, वो आपका सी आर टी के अंदर था, ठीक है। सृजनात्मक निर्धारण यानी फॉर्मेटिव असेसमेंट। देखिए फॉर्मेटिव असेसमेंट होता क्या है, आप बस समझ लो, बाकी ये सब आप पढ़ लेना। फॉर्मेटिव असेसमेंट एक तरह से हमारा ऐसा असेसमेंट है जो जब आपकी अधिगम प्रक्रिया चल रही होती है, जब बच्चे लर्निंग कर रहे होते हैं, उसी टाइम पर ये हो जाता है। इसको आप ड्यूरिंग द लर्निंग लेते हो, ठीक है। यहाँ पर टीचर एंड बच्चे दोनों को ही फीडबैक मिलता है। बच्चों में कमी क्या रह गई, उस कमी की पूर्ति भी यहाँ पर की जाती है, ओके। ये ग्रुप में भी हो सकता है, इंडिविजुअल भी हो सकता है, छोटा मोटा टेस्ट भी हो सकता है। तो ये सारा आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट की क्वालिटी मैंने बता दी, आप इसे पढ़ लीजिएगा पैराग्राफ को। अब इससे क्या क्या फ़ायदे हैं, ये पुनर्निवेश देता है यानी कि फीडबैक देता है हमारे लिए विद्यार्थियों को, उनके अभिभावकों तथा शिक्षकों को, ताकि आप उनके अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा तथा सहारा देकर सही दिशा में जाने के लिए प्रेरित कर सकें। बच्चों को आप एक सही दिशा दे सकें कि आपको इस लाइन में जाना है। आने वाले शिक्षण अधिगम क्रियाओं एवं अनुभवों को रूपांतरित करना। अब आप आने आगे के लिए प्लानिंग कैसे करोगे, टीचिंग प्लानिंग अब आगे की कैसे बनाओगे, ठीक है, इसके लिए आपको इसका निर्धारित करना। समूह या व्यक्ति की कमियों को पहचान कर उनका उपचार करना, भाई किसी में क्या कमी रह गई है तो उसको आप डायग्नोस करोगे। बच्चों की क्षमताओं को पहचाने तथा उनकी योग्यताओं को आगे बढ़ाने के लिए, हाँ बच्चों की क्षमता को आप पहचान सकोगे, इससे क्या इस बच्चे में एबिलिटी है, ये यहाँ जा सकता है, ये डॉक्टर में जा सकता है, इंजीनियरिंग में जा सकता है, कलेक्टर बनेगा, जो भी करेगा, इसकी आप जानकारी ले सकते हो।
सृजनात्मक निर्धारण से प्राप्त पुनर्निवेशन बच्चे की किस किसमें सहायता करते हैं? बच्चे की प्रगति की जांच में, स्वयं अधिगम में कि बच्चा सेल्फ लर्निंग कर पा रहा है क्या नहीं, ग्रेड प्राप्ति से हटाकर अधिगम प्रक्रियाओं में लगाता है स्वयं की कुशलता बढ़ाने हेतु, वे कैसे सीखते हैं इसका हमें पता चलेगा। बाहरी प्रेरणा के नकारात्मक प्रभाव को ये कम कर पा कर, कर पाएगा और उनकी जो आंतरिक प्रेरणा है, आंतरिक प्रेरणा को वो बढ़ाएगा। आंतरिक प्रेरणा का विकास होगा, बिल्कुल बिल्कुल होगा। इस निर्धारण का उद्देश्य है कि विद्यार्थी के अधिगम की गुणवत्ता में सुधार किया जा सके तथा यह मूल्यांकन एवं ग्रेडिंग हेतु नहीं होना चाहिए। इसे पाठ्यचर्य रूपांतरण भी पाठ्यचर्य रूपांतरण भी हो सकते हैं जब कुछ विशिष्ट कार्यक्रम विद्यार्थी के अधिगम प्रणालियों के लिए उपयुक्त नहीं हो पाते। मतलब कि पाठ्यचर्या में कोई ऐसी चीज़ है जिससे बच्चा नहीं सीख पा रहा है, आप उसे थोड़ा सा चेंज कर सकते हो, मेथड्स को चेंज कर सकते हो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है कि इसका उद्देश्य विद्यार्थी के अधिगम की गुणवत्ता में सुधार हेतु किया जा सके और यह मूल्यांकन तथा ग्रेडिंग नहीं हेतु नहीं होना चाहिए। इससे आप बच्चों को ग्रेड मत करो कि यार तुम फर्स्ट सेकंड थर्ड का लेवल मत लगाओ बच्चों में। आई बात समझ में। आत्मा निर्धारण के बारे में और भी चीज़ दी हुई है। पूर्व ज्ञान एवं अनुभव का उपयोग करना है हमें, अनौपचारिक आधार पर नियमित कालांशों में करना है, अनौपचारिक रूप से करना है, इसको इनफॉर्मल रूप, रूप में करना है। लेकिन आपको जो आपके डेली इंटरवल्स जो चल रहे हैं, डेली पीरियड्स जो चल रहे हैं, जो क्लासेस आपकी चल रही हैं, उसी में आपको करना है। निदानात्मक एवं उपचारात्मक दोनों होना चाहिए इसमें, यानी कि आप पता, निदान मतलब क्या होता है, आप पता करते हो बच्चों में कमी क्या है, और उपचार मतलब कि आप उसे हटाते हो, ठीक है। निदान को बोलते हैं रेमेडी और उपचार को बोलते हैं डायग्नोस। प्रभावशाली पुनर्बलन सुनिश्चित करना, बच्चों की सक्रिय भागीदारी हो, शिक्षकों को पुनर्बलन प्राप्त करे देगा ये, बच्चों में आंतरिक प्रेरणा आत्मसम्मान को बढ़ावा देगा, बच्चों की स्वयं का निर्धारण करने की क्षमता तथा समझने की समझने की कैसे सुधार करना है, आवश्यकता को पहचानना है। देखो बच्चों के अंदर स्वयं निर्धारण करने की क्षमता बढ़ेगी और कैसे सुधार करना है इसकी आवश्यकता को पहचानता है। विभिन्न अधिगम शैलियों को सम्मिलित कर लेता है। कार्य ये पढ़ लेना सब है ना आप लोग, क्योंकि अब एक एक में पढ़ूंगा तो वीडियो का लेंथ बहुत ज़्यादा हो जाएगा। जो समझाने का रहेगा वो मैं समझाता जाऊँगा। सम्मेटिव असेसमेंट की बात कर लेते हैं। संकलन, इसे संकलनात्मक आकलन बोलते हैं। संकलनात्मक आकलन से अभिप्राय अधिगम के उस आकलन से जो एक विशिष्ट समय पर बच्चों के विकास को जोड़ता है तथा उसका सार देता है। ये बच्चों को अधिगम के किसी एक समय पर आकलन, ग्रेडिंग तथा रैंकिंग की प्रक्रिया है। किसी एक समय पर बच्चों को आकलन, ग्रेडिंग जो आप दोगे वो आपका सम्मेटिव असेसमेंट है। कोर्स के अंत में होता है, एक अवधि के अंत में होता है, वार्षिक परीक्षाएं इसमें अंदर आ जाती हैं, ठीक है। संकलनात्मक परीक्षण दी गई पूरी विषय वस्तु या अपेक्षित अधिगम परिणामों के ब्रह्मांड से किया जाता है। ब्रह्मांड मतलब है कि उसको पूरे तरीके से सम्मिलित कर लिया जाता है, जितना भी उसकी विषय सामग्री है, कंटेंट, उस पूरे को मिला लिया जाता है। इसका आयोजन औपचारिक तरीके से किया जाता है, क्विज, निबंध, टेस्ट, परियोजना के रूप में ये हो सकता है। ओके, और भी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। कोर्स के अंत में होगा ये, कोर्स के अंत में, शैक्षिक वर्ष के अंत में दिया जाता है, कुल योग दिखाता है। सबसे पारंपरिक विधियों में से ये एक है। इसके परिणामों का प्रयोग शिक्षार्थियों में रैंकिंग, ग्रेडिंग के लिए किया जाता है, जिसकी आवश्यकता बड़े स्तर पर शैक्षिक दखल उपलब्धि के संदर्भ में। देखो, विद्यालय के अंदर और विद्यालय के बाहर तुलना, ये क्या है? Inter and intra school comparison. आपने देखा होगा कि एक तो स्कूल में बहुत सारे बच्चे बैठे हुए हैं, ठीक है, इनमें से आप सबको लेवल कर दोगे, इससे तुम ए आए, तुम्हारा मतलब तुम तुम फर्स्ट आए, तुम सेकंड आए, तुम्हारी थर्ड रैंक लगी, तुम्हारी फोर्थ रैंक लगी, तुम फेल हो गए ना, तुम फर्स्ट आए, तुम सेकंड आए। अब ये एक स्कूल था ए, ऐसे बच्चे कहाँ बैठे थे, ये तो आपको दिख नहीं रहा होगा मेरी वजह से, इधर बना देते हैं सेकंड स्कूल को। सेकंड स्कूल यहाँ पर था आपका बी, इसमें भी बच्चे बैठे थे, इसमें भी कोई फर्स्ट आया, कोई सेकंड आया, कोई थर्ड आया। अब मान लो इस स्कूल में एट्टी परसेंट बच्चे पास हो गए, इस स्कूल में नाइन्टी परसेंट बच्चे पास हो गए, तब इन दोनों स्कूल का कंपैरिजन हो गया भाई जो बी है वो उसका परसेंट, उसका रिजल्ट ज़्यादा अच्छा रहा किसके कंपैरिजन में, ए के कंपैरिजन में। तो ये हो गया आपका इंट्रा स्कूल कंपैरिजन। और इंटर स्कूल कंपैरिजन जब स्कूल के अंदर ही अंदर चल रहा था। यहाँ पर इनके बीच में एक और डिफरेंस दिया हुआ है फॉर्मेटिव एंड समेटिव असेसमेंट में, ये बहुत अच्छा डिफरेंस है, इससे आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आ, ये ठीक है, इसे आप अपने पढ़ लेना क्योंकि इसमें समझाने का था वो अपन ने पहले समझ के देख ही लिया है, तो इसे एक बार पढ़ लीजिएगा। अब आती है एक और ज़रूरी बात, बहुत ज़्यादा ज़रूरी, बहुत ही ज़्यादा, क्या ये assessment of learning, assessment for learning, ठीक है, ये चीज़ें आपको बड़ी परेशान करती हैं। तो यहाँ पर सीधा सीधा इंग्लिश में लिखा, हिंदी में लिखा हुआ है, उसी को मैंने इंग्लिश में लिख के दिखा, दिया है यहाँ पर कि जो आपका सम्मेटिव असेसमेंट होता है वो असेसमेंट ऑफ लर्निंग होता है, सीखने का आकलन। सीखने का आकलन मतलब जो आपने सीख लिया अब उसका आकलन होगा ना, तो सीखने का आकलन किस में होता है, सम्मेटिव असेसमेंट में होता है। असेसमेंट फॉर लर्निंग, सीखने के लिए आकलन, भाई अब जब आप सीख रहे हो तो उसके लिए भी एक आकलन होना चाहिए, आप सीखते जा रहे हो तो उसका आकलन करते जाओ, उसे हम बोलते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। डन। इसी को यहाँ पर लिखा हुआ है हिंदी में। सृजनात्मक एवं संकलनात्मक आकलनों का अक्सर अधिगम के संदर्भ में अधिगम के लिए आकलन और अधिगम का आकलन कहा कह दिया जाता है। अधिगम का आकलन अक्सर प्रकृति में संकलनात्मक होता है, कक्षा, कोर्स, सेमेस्टर ये वर्ष के अंत में होगा। और अधिगम हेतु आकलन या फिर अधिगम के लिए आकलन यह प्रकृति में रचनात्मक होगा, यह विद्यार्थियों की प्रगति को प्रगति को मॉनिटर करने के लिए होगा।
आगे सृजनात्मक निर्धारण आकलन निर्धारण को पूर्ण बनाता है, इसे पढ़ लीजिएगा बस। अब हम बात कर लेते हैं सी सी ई के बारे में। सी सी ठीक है, सी बी एस ई के द्वारा दिया गया था 2009 में। मूल्यांकन केवल बच्चों की प्रगति ही की ही उपलब्धि नहीं मापता, बल्कि शिक्षण अधिगम सामग्री एवं विधियों जो कि पाठ्यचर्या के संपादन में प्रयोग की जाती है उनको भी जांचता है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार हो, यह विद्यार्थियों के लिए नहीं बल्कि शिक्षकों के लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि शिक्षक भी इसी के साथ साथ। जब मूल्यांकन को शिक्षण अधिगम का एक अटूट अंग समझा जाता है तो यह एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया बन जाती है। शिक्षण अधिगम की प्रक्रियाओं में सम्मिलित किया जाता है तो शिक्षार्थी टेस्ट या परीक्षा से डरते नहीं। अगर डेली डेली ले रहा है तो फिर वो डर कम हो जाएगा उनका। शिक्षार्थियों के बलों बलों मतलब कि क्या उनमें ताकत है और उनमें कमजोरी क्या है, इसकी आप पहचान कर लेते हो। सीसीई में शैक्षणिक और शैक्षणिक दोनों ही शामिल होते हैं। शैक्षिक मतलब जिसमें आप हिंदी, इंग्लिश, गणित वगैरह ये सारे पढ़ते हो। शैक्षणिक जिसमें नाच गाना मतलब कि डांस हो गया, आर्ट हो गई, पेंटिंग हो गई, ड्राइंग हो गई, एक्टिंग हो गई, ये सब कुछ इसमें आ जाएगा शैक्षिक में। अवधारणा, प्रक्रिया तथा आवश्यकता ऑफ सीसीई, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी सीसीई की, इसकी अवधारणा क्या है, ये चीज़ें समझते हैं हम। बौद्धिक विकास से अभिप्राय है कि बच्चों का मानसिक विकास हो। भावात्मक विकास से अभिप्राय है कि मनोवृत्ति या रुचि व्यक्ति पर जोर दिया जाए। और क्रियात्मक विकास का संबंध है बच्चों की कुछ क्रिया करने या प्रयोग करने की क्षमता से है। अब इन तीनों का ही विकास हो पाए, बौद्धिक विकास भी हो, भावात्मक विकास भी हो और क्रियात्मक विकास भी हो, तो इसके लिए क्या लेकर आए, इसके लिए फिर सीसीई लेकर आए। सतत एवं समग्र मूल्यांकन की आवश्यकता है क्योंकि शिक्षा के शैक्षिक तथा सह शैक्षिक दोनों पक्षों का निर्धारण करके यह बच्चे का संपूर्ण प्रोफाइल देता है। विभिन्न संदर्भों में बच्चों की छुपी हुई योग्यताओं को पहचानता है कि हो सकता है यार कोई मैथ्स में ठीक ना हो लेकिन उसके अंदर डांस की बहुत अच्छी कला हो या फिर बहुत अच्छा गाता हो। वो बच्चों की उपलब्धि का स्तर ऊंचा करने की पद्धतियाँ पहचानता हो। विद्यालयों के सुधार हेतु समग्र आकलन कार्यक्रम की योजना बनाता है। सतत एवं समग्र मूल्यांकन के लिए उपयुक्त यंत्र एवं तकनीकी सुझाता है कि आपको सी जो लेना है उसके लिए आपको कौन कौन से टूल्स यूज़ करना है। विद्यालय एवं विद्यार्थियों के निरंतर सुधार के लिए मूल्यांकन को एक यंत्र की तरह यूज़ करता है। एंड विद्यालय के प्रशासकों, अभिभावकों, समुदायों को सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के प्रति संबंधित बनाने के लिए रास्ते एवं पद्धतियाँ सुझाता है। ठीक है, तो ये कुछ ज़रूरतें हो गई कि हमें इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी थी। तो ज़्यादा जूम हो रहा है ना, मुझे दिक्कत आ रही है ज़्यादा जूम होने से पढ़ने में।
शब्द निरंतर है, अब वो किस पर जोर देता है? यहाँ पर जो निरंतर शब्द का यूज़ किया गया है, कंटिन्यू शब्द का जो यूज़ किया गया है, इसका मतलब क्या? कंटिन्यू या सतत या निरंतर या सतत शब्द इस पर जोर देता है कि विद्यार्थी की बढ़त एवं विकास को पहचाने गए पक्षों का मूल्यांकन एक सतत चलने वाली प्रक्रिया, ना कि एक घटना है। भाई बच्चे का जो डेवलपमेंट हो रहा है उसका मूल्यांकन डेली होना चाहिए, यानी कंटिन्यू होना चाहिए। क्यों? क्योंकि बच्चा हमेशा बढ़ता रहता है, हमेशा कुछ ना कुछ सीखता रहता है। ऐसा तो नहीं करोगे कि आप एक साल बाद डायरेक्ट ही ले रहे हो तो एक साल में डायरेक्ट थोड़ी बढ़ेगा कि आज दो फीट का है, एक साल बाद जैसे ही एक साल ख़त्म होगा एकदम तीन फीट का हो जाएगा। धीरे धीरे बढ़ता है बच्चा। समग्र का मतलब यह है कि शैक्षिक और शैक्षिक दोनों पक्षों को शामिल करना है। सतत और समग्र मूल्यांकन की विशेषता, यह एक विद्यालय आधारित मूल्यांकन है जिसे हम बोलते हैं school based assessment, S B A बोल दिया जाता है। स्कूल बेस्ड असेसमेंट विद्यालय आधारित मूल्यांकन है, विद्यालय में ही होता है। जब विद्यालय आधारित मूल्यांकन किया जाता है, जो टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है वही जब मूल्यांकन लेता है, वही जब टेस्ट लेता है, तो बच्चों के अंदर एक प्रेशर नहीं होता। क्योंकि हम हमने जैसे स्टेट बोर्ड्स वाले होंगे उन्होंने देखा होगा कॉपी बोर्ड्स की जो कॉपी होती है वो चेक होने के लिए बाहर जाती हैं, ठीक है। तो बच्चों के अगर ही डर रहता है बोर्ड्स एग्जाम का, यार क्या पता कौन कॉपी चेक करेगा, कितने मार्क्स देगा कितने मार्क्स नहीं देगा। और अगर इसी तरीके से अगर स्कूल में ही कॉपी चेक होती हैं तो बच्चों को लगता है जिस टीचर ने पढ़ाया वही मार्क्स देगा, तो वो भी थोड़ा सा फील फ्री करते हैं। सतत पक्ष की मूल्यांकन की निरंतरता, निरंतर से तात्पर्य है कि शिक्षण के शुरू तथा शिक्षण कार्य के दौरान सृजनात्मक मूल्यांकन अनौपचारिक रूप से बहु तकनीकों का उपयोग किया जाए। हम्म, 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 निर्धारित समय अवधि से तात्पर्य निष्पादन का निर्धारण अक्सर इकाई सत्र के एक भाग के अंदर कुछ मानकों का उपयोग करके किया जाए। जो आपने सेशन लिया उसके जस्ट बाद आप ले लो उसे। व्यक्तित्व के हर पक्ष का नियंत्रण ध्यान रखता है। व्यक्तिगत सामाजिक विशेषता से पाठचर्य गतिविधियाँ इन सब पर ध्यान रखेगा। औपचारिक अनौपचारिक दोनों ही तरह का होगा ये। बहुत टेक्निक्स यानी कि आप डिफरेंट टेक्निक्स का यूज़ करोगे। निदानात्मक मूल्यांकन भी इसके अंदर ही आ जाएगा। निदानात्मक परीक्षणों का उपयोग कर निष्पादन निष्पादन तथा निम्न निष्पादन के क्षेत्रों का निदान किया जाता है। इसके बाद उपयुक्त शैक्षिक उपचार देकर दोबारा से टेस्ट लिया जाता है। सतत एवं समग्र मूल्यांकन के उद्देश्य, अब इसके उद्देश्य क्यों हैं, हम लेते क्यों हैं, ये पॉइंट्स जो है ना, ये पॉइंट्स आप लोग रीड कीजिएगा सेल्फ, क्योंकि ये यूनिट बहुत बड़ी है। मैं अगर हर एक पॉइंट ऐसे एक्सप्लेन करूँगा बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि ये इसमें इतना ज़्यादा है नहीं। जो अभी हम ऊपर पढ़ करा उसी को उन्होंने क्या करा, एक बॉक्स में करके लिख दिया सब कुछ कि इसकी उद्देश्य क्या क्या है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन हेतु मात्रात्मक एवं गुणात्मक उपयोग का, गुणात्मक आंकड़ों का उपयोग। मात्रा तथा गुणात्मक आंकड़े क्या है? मात्रात्मक विधियां स्पष्ट संख्या देती हैं और गुणात्मक विधियों द्वारा वर्णनात्मक आंकड़े मिलते हैं आपको। मात्रात्मक विधियां उदाहरण, प्रयोग, प्रश्न श्रृंखला, साइकोमेट्रिक परीक्षण, यहाँ ये पढ़ लेना जरा। जब आप बच्चे से एग्जाम्पल देने के लिए बोलते हो, कोई बच्चा कोई प्रयोग कर रहा होता है, प्रश्न जब पूछते हो, साइकोमेट्रिक परीक्षण जब लेते हो तो वहाँ वो ये मात्रात्मक विधियाँ हो गई। गुणात्मक विधियाँ जो केस स्टडी हो गई, साक्षात्कार हो गया, ऑब्जर्वेशन, इसमें आपको बच्चों के गुणों के बारे में पता चलेगा, ये गुणात्मक विधियाँ हो जाएंगी।
गुणात्मक विधियों में वही पता चलता है कि ये अच्छा है बुरा है जैसे ना, और मात्रात्मक विधि में सिर्फ हमें मार्क्स पता चलेंगे। मात्रात्मक गुणात्मक क्या डिफरेंस है? ये उपलब्धि परीक्षण है, ये अवलोकन, साक्षात्कार, पोर्टफोलियो, केस अध्ययन इसमें आएगा, इसमें सर्वे आ जाएगा, सर्वेक्षण आ जाएगा, ये समूह चर्चा होगी, ऐसे बच्चे सर्वेक्षण करेंगे या फिर इसमें आप ग्रुप में हो जाएगा, ये समूह पर फोकस करते हैं। प्रश्न श्रृंखला होती है इसमें, इसमें नोट्स या डायरी पर बेस्ड होता है ये। ये पूर्व या पश्चात परीक्षण होता है, यानी या तो आप पहले लेते हो अधिगम से या अधिगम के बाद लेते हो। ये वीडियो, ऑडियो रिकॉर्डिंग या चित्र, इस तरह का किसी भी तरह का हो सकता है। उपलब्ध डाटाबेस, ये दस्तावेज, रिपोर्ट, सभा के मिनट्स इत्यादि। अरे यार ये कुछ ढंग का इसमें दिया नहीं इसको एक्सप्लेन करके, चलो देख लेते हैं इसको ना। मात्रात्मक तथा गुणा, हाँ यहाँ लिखा हुआ है सही तरीके से। मात्रात्मक और गुणात्मक आंकड़ों में अंतर क्या है, ठीक है, ये तो कुछ क्या था, क्या पता क्या था ये। मात्रात्मक और गुणात्मक आंकड़ों में अंतर जो है ना, वो अंतर आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आ, इसमें कोई समझने का है नहीं, तो आप लोग एक बार इसकी रीडिंग ले लेना फटाफट। अगर आपको कहीं डाउट रहता है इसमें, क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें जो स्किप करी हुई, मैंने बोली है कि आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा। आपको अगर किसी एक पॉइंट में डाउट रहता है तो आप वीडियो ड्यूरेशन लिख दीजिएगा उसकी कि हमें इस वीडियो में इस ड्यूरेशन में डाउट रहा है, तो मैं एक डाउट सेशन लेकर उसे क्लियर करा दूंगा। तो ये हमारा जो सीरीज़ है वो कंप्लीट होती है। इसमें काफ़ी अच्छी सीरीज़ थी, बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ पे नई सीखने को मिली हुई हैं। तो ये हमारा यूनिट कौन सा था, यूनिट ट्वेल्व, unit 13 था। ये unit 13 हुआ है कंप्लीट। वीडियो पसंद आए तो video please like, share and channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी डाउट हो तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं एंड आप टेलीग्राम पर भी मुझसे डाउट पूछ सकते हो। बाकी कोई भी डाउट हो तो उसके लिए कमेंट कर दीजिएगा। तो क्लास ज्वाइन करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।